Elite Study प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत है। काफ़ी दिनों से एक खबर का इंतजार था कि आखिर हिमाचल प्रदेश सरकार की प्रथम कैबिनेट कब होगी। आपको ज्ञात होगा करीब दो से तीन महीने से हिमाचल प्रदेश में चुनावी प्रक्रिया चली थी, तो नवगठित सरकार का गठन हुआ है। हिमाचल प्रदेश में कांग्रेस पार्टी की सरकार बनी है, चालीस सीटें इनको प्राप्त हुई है, एक अच्छा बहुमत प्राप्त हुआ है। और कांग्रेस पार्टी ने आ, कुछ कमिटमेंट की थी, कुछ वायदे किए थे, कुछ गारंटियां दी थी कि यदि हम सत्ता में आते हैं तो पहली कैबिनेट में इन गारंटीज़ को पूरा किया जाएगा। तो आज ग्यारह तारीख को इस वीडियो को रिकॉर्ड किया जा रहा है और आप देख रहे हैं ऑफिशियली नोटिफिकेशन आ चुकी है सचिवालय हिमाचल प्रदेश सचिवालय शिमला की तरफ से कि जो हिमाचल प्रदेश की नवगठित सरकार है जिसमें सात कैबिनेट मंत्रियों ने आठ जनवरी दो हज़ार तेईस को शपथ ली है, साथ में छः सी पी एस भी बनाए गए हैं। तो ये सात जो मंत्री है, आठ में उप मुख्यमंत्री है, नौ में मुख्यमंत्री है, ये नौ लोगों की जो अभी एक मंत्रिमंडल हिमाचल प्रदेश में बना है। तेरह तारीख को आप याद रखिएगा, तेरह जनवरी दो हज़ार तेईस को एक हिस्टोरिकल डे हिमाचल प्रदेश में होने वाला है। बारह बजे बारह बजे इस कैबिनेट मीटिंग को हिमाचल प्रदेश सचिवालय शिखर सम्मेलन हॉल शिमला one seven one zero zero two में बुलाया गया है। तो एक कैबिनेट मीटिंग होगी और इस कैबिनेट मीटिंग में क्या क्या हो सकता है वो भी आपको बताएंगे। सबसे पहला और जो बहुचर्चित मुद्दा है हिमाचल प्रदेश में ओपीएस का। देखिए आपको बता दें जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम के अभ्यर्थी हैं, ओपीएस क्या होता है। जब आप सरकारी सेक्टर में नौकरी में आते हैं तो जो आपका एक सहकर्मचारी होता है, पुराना कर्मचारी होता है, तो उसे ओपीएस दी जाती है। ओपीएस का मतलब है ओल्ड पेंशन स्कीम, यानी जब वो रिटायरमेंट पे चला जाएगा तो उसे जो सरकार की तरफ जो उसका अंतिम वेतन होता है उसका फिफ्टी परसेंट उसे पेंशन के रूप में दिया जाता है। ये उन कर्मचारियों को मिलता है जो ओपीएस के अंतर्गत आते हैं। इनका एक जीपीएफ अकाउंट होता है, उसमें जितना मर्जी पैसा कटवा सकते हैं, एक रेगुलर प्रोसेस होती है। जबकि जो एनपीएस है, न्यू पेंशन स्कीम होती है, उसमें क्या होता है, जब एक कर्मचारी अपनी जॉब पे आता है तो गवर्नमेंट भी कुछ उसमें शेयर करती है, कुछ कर्मचारी का काट करके ही उस पैसे का एक फंड क्रिएट किया जाता है और उसमें से पेंशन का प्रावधान होता है। लेकिन उसमें से बहुत ही कम पेंशन बहुत से अभ्यर्थियों के एग्जाम्पल भी हमें देखे देखने को मिलती है। तो यहाँ पे जो पहला सबसे अच्छा और आपको मोटिवेट करने वाला जो डिसीजन होने वाला है, ओपीएस की बहाली हिमाचल प्रदेश में होगी। देखिए जब ओपीएस की बहाली होगी तो आप लोग भी जब सरकारी सेक्टर में आएंगे तो अपने आप को मोटिवेट रखिए, आपको एक सिक्योर करियर मिलता है सरकारी सेक्टर में। और दूसरा जो सबसे बड़ा फैसला यहाँ पे होने वाला है वो तो मुख्यतः या मूलतः जो बेरोजगार समुदाय है उसी से जुड़ा हुआ है।
क्योंकि हिमाचल प्रदेश सरकार ने एक लाख नौकरियों की कमिटमेंट की है, तो इस कैबिनेट मीटिंग में एक बड़ा निर्णय हिमाचल प्रदेश सरकार के द्वारा सरकारी नौकरियों से संबंधित भी देखने को मिल सकता है। <clears throat> आपको बता दें, हिमाचल प्रदेश में बहुत से ऐसी वैकेंसीज पड़ी हुई है जिनके फाइनेंस की तरफ से अप्रूवल है, उनके आर एंड पी रूल्स में कुछ कमी रह गई है, उसकी वजह से वो भर्तियाँ लटकी हुई है। जैसे आप जी I T का एग्जाम्पल ले लीजिए, पिछले तीन चार सालों से जी I T का केस लटका हुआ है। इसके अलावा भी एजुकेशन डिपार्टमेंट की आप बात कीजिए, T G T arts, medical, non medical की लैंग्वेज टीचर है, वैसे शास्त्री है, पीईटी है, आप, आपके प्राइमरी स्कूलों में जो nursery teaching teacher, nursery NTT के टीचर्स लगने थे, वो सारी की सारी वैकेंसीज वेकेंट में चल रही है। कोई व्यवस्था ही नहीं बन पा रही थी प्रॉपरली, उनको किस तरह से भरा जाए। स्कूल कैडर के लेक्चररों के पद वेकेंट चल रहे हैं, कॉलेज कैडरों के पद वेकेंट चल रहे हैं। पंचायत सचिवों की बात करें, पटवारी की बात करें, पुलिस कांस्टेबल की भर्ती हिमाचल प्रदेश में प्रस्तावित है, पटवारियों की भर्ती प्रभावी आने वाली है। तो इस हिसाब से आप देखेंगे तो यहाँ पे हज़ारों की संख्या में तो वैकेंसीज ऑलरेडी क्रिएटेड की हुई है। तो सरकार यहाँ पे एक बड़ा निर्णय ले सकती है। इसी वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप अपना टाइम वेस्ट मत कीजिए। हमारी टीम नियमित रूप से आपको मोटिवेट कर रही है कि अब जो सरकार हिमाचल प्रदेश में बहुत जल्दी ये निर्णय लेने वाली है, क्योंकि कैबिनेट का गठन हो चुका है, अब कैबिनेट ने काम करना भी शुरू कर देना है तेरह तारीख से। तो आप अपनी तैयारी को बूस्टअप कीजिएगा, क्योंकि आपके एग्जाम हो सकता है, सरकार चाहे तो हर संडे को भी एग्जाम कनेक्ट कर सकती है और बहुत तीव्रता से रिजल्ट भी निकाल सकती है, क्योंकि बेरोजगारी एक बहुत बड़ा मुद्दा हिमाचल प्रदेश में बनता जा रहा है। आपको बताएंगे इसी वीडियो में कि आप कैसे अपनी तैयारी को आगे बढ़ा सकते हैं। उससे पहले एक और बहुत ही अच्छी खबर आई है, अब साल में दो बार होगी अग्निवीरों की भर्ती। तो यहाँ पे देखिए, सेना की नई भर्ती योजना, अग्निपथ के तहत नियुक्त उन्नीस हज़ार अग्निवीरों का पहला बैच प्रशिक्षण के बाद इस साल अगस्त महीने में अपनी अपनी यूनिटों में मोर्चा संभालने के लिए तैनात हो जाएगा, जबकि इक्कीस हज़ार अग्निवीरों के दूसरे बैच की ट्रेनिंग सेना इस साल एक मार्च से शुरू कर देगी और यह दूसरा बैच इसी साल अक्टूबर में अपनी यूनिट में तैनात कर दिया जाएगा। तो जो अभ्यर्थी हमारे आर्मी की तैयारी कर रहे हैं, अग्निवीर के रूप में सेवाएं देना चाहते हैं, वो भी जुट जाइएगा, आपको एक और मौका यहाँ पे मिलने वाला है। देखिए आपको क्या करना है, Elite Study टीम कुछ ही दिनों में पटवारी परीक्षा की किताब है, पंचायत सचिव की किताब है, ये सारी किताबें हमारी लॉन्च होने वाली है। कनेक्टर की भी आपकी आ, सरकार जैसे ही आ, Himachal Pradesh staff selection commission बहाल होता है, कनेक्टर की भी आपको देखिए रिक्रूटमेंट देखने को मिलेगी। हमारी टीम के द्वारा ऑलरेडी इसके ऊपर बुक बना दी गई है, आप इस किताब का लाभ उठाइएगा, जुट जाइए आप इस किताब के साथ में, नियमित रूप से मेहनत कीजिए। Elite Study co dot in website पर आपको ये किताब मिल जाएगी। हिमाचल प्रदेश की नंबर वन किताब है जीआईटी की, इस किताब को पढ़ करके हज़ारों की संख्या में विद्यार्थियों ने अपना एग्ज़ाम क्वालिफाई किया है, तो आप इसका लाभ उठाइएगा। अंग्रेजी हिंदी दोनों मीडियम में किताब अवेलेबल है। इसके साथ में जीआईटी के पंद्रह मॉडल टेस्ट पेपर भी हमारी टीम के द्वारा तैयार किए गए हैं। टेट के बात करें तो टेट का एग्जाम भी कुछ दिनों में आने वाला है, उसके ऊपर भी हमारी टीम के पेपर्स आपको देखने को मिलेंगे। तो आप simply Elite Study co dot in website पर जाइए और सबसे पहले जो आपको किताब मिलेगी वो मिलेगी हिमाचल प्रदेश में तीन सौ पैंसठ दिनों के अंग्रेजी माध्यम की ईयर बुक Elite Study टीम के द्वारा लॉन्च कर दी गई है। महज एक सौ पचास रुपये में आप इमेजिन भी नहीं कर सकते हैं। तीन सौ पैंसठ दिनों के डे टू डे के Current Affairs और साथ में गिरिराज समाचार पत्र की समरी, सिंगल लाइनर क्वेश्चन है, टेबुलर की फॉर्म में डाटा है, उसके बाद न्यूज़ एट ग्लांस है। इस तरह की बहुत सी समसामयिक सारी के सारी जानकारियाँ आपको महज वन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ में आप अवेल कर सकते हैं Elite Study co dot in website में जा करके। और भी Current Affairs आपको वहाँ मिल जाएंगे या आप अपने नज़दीकी शॉपकीपर से भी अप्रोच कर सकते हो। नियमित रूप से आप पढ़ते रहें और आगे बढ़ते रहें। Thank you very much. Keep watching Elite Study YouTube channel.